नमस्कार दोस्तों, sumit awasthi हूं मैं, आप जानते हैं। आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पर बात करने वाला हूं। european union का डेलीगेशन जो श्रीनगर गया, उसको लेकर देश में राष्ट्रीय स्तर पर बहुत बड़ी बहस चल रही है। मेरी नज़र में इस मुद्दे के दो पहलू हैं, एक कूटनीतिक, एक राजनीतिक, और एक तीसरा पहलू भी बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, जहां पर कूटनीतिक और राजनीतिक मुद्दे आपस में घालमेल कर गए हैं और इसीलिए यह बहस का इतना बड़ा विषय बन गया है। इस टॉपिक को लेकर मुझे लगता है कुछ चीज़ों को क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। बार-बार ये बात कही जा रही है कि हमने विदेशी मेहमानों को बुलाकर श्रीनगर भेज दिया, एक पेड स्पॉन्सर ट्रिप पर भेज दिया और अपने सांसदों को वहां जाने से रोक दिया। कुछ सवाल है मेरे विपक्ष से और कुछ मुद्दों पर मैं विपक्ष के साथ सहमत भी हूं, पहले ही मैं साफ कर देता हूं। लेकिन पहले सवाल, विपक्ष ये कह रहा है कि आपने हमको रोका लेकिन विदेशियों को भेजकर अमेरिकी मुद्दे का अंतर्राष्ट्रीयकरण कर दिया। यह अंतर्राष्ट्रीयकरण करना नहीं कहते हैं, इसको कहते हैं न्यूट्रल एम्पायर्स को जाकर पिच दिखाना और ये ये साबित करना कि इस ग्राउंड पे, इस पिच पे सब कुछ सामान्य है, ये पिच मैच खेलने लायक है, जिसको हम जिसको हम ग्राउंड इंस्पेक्शन कहते हैं। तो बेसिकली विदेशी मेहमान हैं जिनका ना भारत से संबंध है ना पाकिस्तान से संबंध है। इन दो दर्जन के करीब सांसदों को, जो कि european union के सांसद हैं और कुछ सांसद तो जो है वो पाँच पाँच दस दस टर्म चुनाव जीत चुके हैं, उन सांसदों को बुलाकर आप कश्मीर ले गए, श्रीनगर ले गए। हाँ हमारे खर्चे में गए, हाँ हमारी सेना के साथ थे, हाँ हमारे साथ जाकर वहाँ के चुने हुए प्रतिनिधि होते थे, चाहे वो सरपंच हों, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टीज़ के नेता हों, उनसे मुलाकात की, उनसे बातचीत की, सेना से बात की, गवर्नर से बात की और ये दिखाया गया इन लोगों को कि कश्मीर में परिस्थितियां सामान्य हैं। आज की तारीख में जब ये european union का डेलीगेशन श्रीनगर पहुंचा है तो मैं ये जानना चाहता हूं कि इसको आप थर्ड पार्टी मीडिएशन या इसका अंतर्राष्ट्रीयकरण कैसे कह सकते हैं, क्योंकि ये तमाम सांसद निजी यात्रा पर हैं। ये european union का अंतर्राष्ट्रीय या औपचारिक तौर पर उसकी यात्रा नहीं है। ये संयुक्त राष्ट्र का कोई दल आकर वहां दौरा नहीं कर रहा है, कोई दबाव अमेरिका की तरफ से नहीं आया कि हमारी टीम वहां जाना चाहती है, कोई european union का दबाव नहीं आया कि हमारी टीम वहां पर लेकर जाइए। ये भारत सरकार ने एक एनजीओ के साथ मिलकर इनिशिएटिव लिया, इन चुने हुए लोगों को वहां लेकर गए, वहां की परिस्थितियां दिखाई और उसके बाद ये साबित करने की कोशिश की कि पाकिस्तान जो प्रोपेगेंडा कर रहा है, जो दुष्प्रचार कर रहा है, वो उसका वो दरअसल कहाँ खड़ा होता है। हमको ये नहीं भूलना चाहिए कि पाकिस्तान 5 अगस्त के बाद से, जब से 370 हटी है, कश्मीर में तमाम रिस्ट्रिक्शंस लगे थे, श्रीनगर में खासतौर पर, उनके खिलाफ दुनिया भर में घूम घूम कर भारत के खिलाफ आग उगल रहा है। इतने दिनों में भी, 5 अगस्त से लेकर आज हम अक्टूबर के आखिर में आ गए हैं, इतने दिनों में भी पाकिस्तान को सिर्फ 3 देशों का सपोर्ट मिला है, मलेशिया, टर्की और चीन। इसके अलावा एक सौ पंचानवे में से एक सौ इक्यानवे।
191 कंट्रीज भारत के या तो साथ है या इस मामले पर उन्होंने चुप्पी साध रखी है। लेकिन जब लगा पाकिस्तान को कि उसकी कूटनीतिक विफलता हो जाएगी तो पाकिस्तान ने एक चालाकी भरा काम, दो तीन चालाकी भरे काम ये किए। पहला, उसने दुनिया के इन बाकी 190 192 मुल्कों में अपने हाई कमीशन में एक कश्मीर सेल खोल दिया, जो वहाँ पर कश्मीर के लोगों को वो अपॉइंट कर रहा है और जो उस मुल्क में घूम घूम कर कश्मीर के खिलाफ आग उगल रहे हैं, बता रहे हैं कि कश्मीर में भारत ने कब्जा करने की कोशिश कर ली है। जबकि हम जानते हैं कि 370 हमारा आंतरिक मामला था, इसमें कश्मीर पर कब्जा तो कब्जा क्या, कश्मीर तो हमारा हिस्सा था, आज भी है, वैसे ही बना हुआ है, उसमें कोई चेंज नहीं आया है, बाउंड्रीज चेंज नहीं हुई भारत और पाकिस्तान के बीच की। पर पाकिस्तान ये प्रोपेगेंडा फैला रहा है भारत के खिलाफ, दुनिया भर में दुष्प्रचार कर रहा है। तो इसको एक्सपोज करने के लिए बहुत ज़रूरी था कि हम किन्हीं न्यूट्रल लोगों को वहाँ लेकर जाएं और उनकी उनके ज़रिए दुनिया को बताएं कि कश्मीर में वो पिक्चर जो पाकिस्तान पेंट कर रहा है वो हालात नहीं है। इसीलिए इस दौरे को महत्वपूर्ण माना गया, इसीलिए european union को बुलाया गया। निजी यात्रा पर ये तमाम सांसद आए हैं। सरकार ने इनको केवल, प्रधानमंत्री से इनकी मुलाकात हुई है, सरकार ने केवल इनको इतनी इतनी सुरक्षा दी है कि आपको कश्मीर दौरे के दौरान कोई आपदा ना घट जाए। हमको जानते हैं, हम सब मानते हैं कि कश्मीर बहुत ही वोलेटाइल कंडीशन में खड़ा हुआ है। कश्मीर में कल जब ये लोग पहुंच रहे थे वहाँ पर, तब ये एक आपने खबर सुनी होगी कि छः मजदूरों को मार दिया गया जो गैर कश्मीरी थे, जो सेब के लिए, सेब के बागानों में काम करते थे, जो बंगला जो पश्चिम बंगाल के थे। तो आतंकवादी और कश्मीर के जो सेपरेटिस्ट हैं वो हर वो पूरी कोशिश कर रहे हैं जिससे दुनिया में ये पैगाम जाए कि कश्मीर में ज़्यादती हो रही है। तो क्या हमारा या हमारी सरकार का यह फ़र्ज़ नहीं बनता कि दुनिया को ये दिखाए कि कश्मीर में जो पिक्चर पाकिस्तानी या आतंकवादी पेंट कर रहे हैं वो सिचुएशन नहीं है? इसीलिए इन इन सांसदों को वहाँ लेके गए। और इन सांसदों की अगर आप बात सुने, आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई श्रीनगर में, उससे ये बहुत साफ कह देते हैं। उन्होंने कहा कि हमको नाजी के तौर पर पेंट किया जा रहा है। इन सांसदों ने ये साफ साफ कहा अपनी बातचीत के दौरान कि हम भारत की अंदरूनी राजनीति में दखल देने नहीं आए हैं, हम आतंकवाद के खिलाफ जो लड़ाई चल रही है वो देखने आए हैं कि पाकिस्तान किस हद तक कश्मीर को, कश्मीर के लोगों को परेशान कर रहा है आतंकवाद फेंक आतंकवाद को वहाँ फैलाकर। तो ऐसे में जब ये तमाम सांसद भारत के लिए, भारत के फेवरेबल बातें कर रहे हैं और ये तमाम सांसद जो करीब दो दर्जन के आसपास इनकी संख्या है, जब ये हिंदुस्तान से वापस लौटेंगे, अपने मुल्कों में जाएंगे, european union की संसद में बैठेंगे, तो ये लोग भारत का, भारत की तरफ से, भारत के जो जो भारत की तस्वीर दुनिया को दिखाना चाहता है वो बात कहेंगे ना। इसमें क्या गलत है? अगर भारत के बारे में, कश्मीर के बारे में ये बात सकारात्मक या अच्छी कहने वाले अंतर्राष्ट्रीय मंच पर एक तीसरे एक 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 तीसरे मुल्क के लोग, तो इसमें आपत्ति कहाँ है? ये अंतर्राष्ट्रीयकरण करना नहीं है, ये इन देशों की मध्यस्थता स्वीकार करना भी नहीं है। इसीलिए इस यात्रा को निजी रखा गया, जो मैं समझ पा रहा हूँ। वरना तो आप औपचारिक न्योता देकर किसी को बुलाते, ले जाते, तब आप कहते कि आपने अंतर्राष्ट्रीयकरण कर दिया, आपने भारत और कश्मीर के, भारत और पाकिस्तान के बीच जो कश्मीर का मामला है उसमें किसी तीसरी ताकत को घुसेड़ दिया, चाहे वो यूएन होता, चाहे वो अमेरिका होता, चाहे वो european union होता, लेकिन ये निजी यात्रा है और european union के लोगों को निजी यात्रा पर वहाँ पर लेके जाना इसलिए भी बड़ी कामयाबी है दोस्तों। ये समझने की बहुत ज़रूरी है कि european union में तमाम ऐसे मुल्क हैं जो पूरे यूरोप के बारे में फैसला लेते हैं, उनकी आर्थिक नीतियों के बारे में, उनके बाउंड्रीज़ के बारे में, उनके उन, वहाँ वहाँ पे हो रहे आतंकवाद के बारे में। और ऐसे में उन मुल्क के लोग, चाहे वो फ्रांस हो, जर्मनी हो, ब्रिटेन हो, इन लोगों को वहाँ लेके जाना तो जाहिर तौर पर एक स्वागत योग्य कदम कहना चाहिए। और हमको नहीं भूलना चाहिए कि दो तीन दो मुल्क तो ऐसे हैं जो संयुक्त राष्ट्र के सुरक्षा परिषद के सदस्य हैं, फ्रांस और इंग्लैंड। तो हमको जाहिर तौर पर बहुत बड़ी बात है कि सरकार ने यह कर कर दरअसल पाकिस्तान को मुंहतोड़ जवाब देने की कोशिश की है। कैसे की है वो भी समझिए। बीते दिनों आपको याद होगा एक तस्वीर सामने आई थी, एक खबर आई थी, पाकिस्तान अपने अपने वाले पीओके में, उनके वाले कश्मीर में पाँच छः अंतर्राष्ट्रीय डेलीगेशन के लोगों को लेकर गया था, अंतर्राष्ट्रीय लोगों को लेकर गया दिखाने के लिए कि वहाँ पर भारत ने जो है शेलिंग वेलिंग करके कितना नुकसान पहुँचा दिया है। तो पाकिस्तान अपने मुल्क में कश्मीर, अपने कश्मीर में ले जाकर, जो जिसको हम पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर कहते हैं, वहाँ ले जाकर भारत के खिलाफ बयानबाजी करे, भारत को पोर्ट्रे करे कि भारत ज़्यादती कर रहा है। तो क्या हमारा काम नहीं कि हम पाकिस्तान को एक्सपोज करें? पाकिस्तान अगर छः को लेकर गया तो हम चौबीस को लेकर गया, उससे चार गुना ज़्यादा। तो क्या ये भारत सरकार का काम नहीं बनता है कि दुनिया में ये तस्वीर साफ होनी चाहिए कि पाकिस्तान जो कर रहा है दरअसल वो आतंकवादियों को पनाह दे रहा है। मैं तो ये कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान को अब जब सबूत मिल गए हैं, अब जब दुनिया के इन 24 मुल्कों के लोगों ने देख लिया है, सांसदों ने, 24 अलग अलग यूरोप के सांसदों ने, तो अब मैं पाकिस्तान को चुनौती देना चाहता हूं कि जो सबूत भारत ने पाकिस्तान को दिए हैं, हाफिज सईद के बारे में, मसूद अजहर के बारे में, दाऊद इब्राहिम के बारे में, चाहे वो मुंबई हमला हो, चाहे वो संसद पर हमला हो, चाहे वो मुंबई हमला 93 वाला हो, तो अब जब पाकिस्तान के पास डॉजियर्स हैं, हमारे दिए हुए एड्रेसेस हैं, इन लोगों के, इन, इन, ये लोग कैसे इन्वॉल्व थे इन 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 इन, इन आतंकवादी वारदातों को अंजाम देने में, तो क्या पाकिस्तान के पास इतनी हिम्मत है कि वो इन एड्रेसेस पर जहां पर ये लोग रहते हैं, जो भारत ने उनको दिया है, उन पतों पर एक अंतर्राष्ट्रीय डेलीगेशन को ले जाकर दिखा सके और ये साबित कर सके कि भारत ने हमको गलत जानकारी दी है या भारत के जो सबूत हैं उनमें दम नहीं होता? क्यों नहीं पाकिस्तान ऐसा करता है? क्यों नहीं पाकिस्तान ने आज तक ऐसा किया कि दाऊद इब्राहिम का जो क्लिफ्टन का एड्रेस है वहाँ किसी european union या चाइना या अमेरिका के किसी आदमी को ले जाकर दिखा दे और कह दे कि दाऊद इब्राहिम यहाँ नहीं रहता है, भारत झूठ बोल रहा है? दरअसल पाकिस्तान ऐसा नहीं कर सकता है। पाकिस्तान डरता है कि अगर वो ऐसा करेगा तो वो उन आतंकवादियों की लात भी खाएगा और दुनिया भर के सामने वो झूठा भी साबित हो जाएगा। इसीलिए ये ट्रैप है दोस्तों, ये ट्रैप है। ये ट्रैप मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आज के दौर में जब हम एक ग्लोबल वर्ल्ड में रहते हैं, एक एक ग्लोबल विलेज में रहते हैं, जहाँ पे हमारी अर्थव्यवस्था दूसरे मुल्कों के पे के के, के अर्थव्यवस्था के पे डिपेंडेंट होती है, ऐसे में आप अलग थलग होकर आंख मूंद कर ये नहीं कह सकते कि हमको वहाँ पे किसी तीसरे मुल्क की एंट्री नहीं करनी चाहिए थी। ये अंतर्राष्ट्रीयकरण नहीं है, ये मध्यस्थता नहीं है, ये दरअसल भारत की दिखाने की कोशिश है कि हम वहाँ जो कर रहे हैं वो सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस हैं, हमने बाउंड्रीज चेंज नहीं की है, हमने वहाँ के लोगों के अधिकार नहीं छीने हैं। अब आता हूँ मैं इस, इस पूरे घटनाक्रम के एक और महत्वपूर्ण एस्पेक्ट पे। लोग कह रहे हैं कि इमरान खान, अ, अ, इमरान खान जो है वो इमरान खान के ट्रैप में हम लोग आ गए, इमरान खान के पाकिस्तान छः को ले गया तो हम चौबीस को लेकर जा रहे हैं। भाई इमरान खान तो दुनिया में घूम घूम कर भारत के खिलाफ आग उगल रहे हैं, अमेरिका से लेकर चीन तक। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में जो उनका भाषण था अभी सितंबर के आखिरी दिनों में, आपको याद होगा, उनके एक घंटे, एक, एक सवा घंटे के भाषण में वो करीब सत्तर फीसदी टाइम इसी पर बोलते रहे, जैसे वो कोई तबलीग कर रहे हो। तबलीग यानी धर्म का प्रचार, यानी इस्लाम के बहुत बड़े प्रचारक के तौर पर सामने आए और दुनिया को ये दिखाते रहे कि इस्लामोफोबिया से, इस्लाम से डरने की ज़रूरत नहीं है, इस्लामोफोबिक होने की ज़रूरत नहीं है। भाई दुनिया इस्लामोफोबिक नहीं हुई है, पर यह बात सच्चाई है कि दुनिया में जो बड़े आतंकी संगठन चल रहे हैं वो किसी न किसी, माफ़ी के साथ कह रहा हूँ, मुस्लिम धर्मगुरु के नाम के साथ चल रहे हैं, उनकी अगुवाई में चल रहे हैं। और ये जितने आतंकवादी संगठन हैं, इनकी जो कर्ता धर्ता है, इनका पाकिस्तान में कनेक्शन है, ये पाकिस्तान में रहते हैं, ये इन, इन इनके लोग पाकिस्तान में पलते पनपते हैं। उसामा बिन लादेन से लेकर मसूद अजहर से लेकर हाफिज सईद तक क्या हुआ, ये तब सब लोग कहाँ थे? बगदादी कौन था, मुसलमान था कि नहीं था? अपने आप को खलीफा बताया था कि नहीं बताया था उसने आ, सीरिया का? तो कुल मिलाकर ये तमाम लोग इस्लामोफोबिया की बात फैला फैलाकर इमरान खान जैसे लोग ये साबित करना चाहते हैं कि हम लोग डर गए हैं, हम लोग इसमें भारत और अमेरिका जैसे लोग हैं वो डर के मारे इस तरह के काम कर रहे हैं। ये भी कहा गया हमारे देश में इस इस पूरी european union की यात्रा के बारे में कि ये लोग जो हैं ये राइट विंगर्स हैं, ये वो लोग हैं जो हमेशा इस्लाम के खिलाफ बातें करते रहे। ऐसे लोगों को चुना गया इस एनजीओ के द्वारा और कश्मीर ले जाया गया ताकि भारत सरकार को ये समर्थन कर सके। ये सच्चाई है दोस्तों, दुनिया में बीते पांच साल में ट्रेंड्स बदले हैं। कम्युनिस्ट, लेफ्टिस्ट, मॉडरेट्स जो विचारधारा के लोग हैं वो राजनीति में कमज़ोर पड़े हैं और जो लोग जिनको आप दक्षिणपंथी कहते हैं या जिनको आप राइट विंगर कहते हैं, वैसी विचारधाराएं अमेरिका से लेकर हिंदुस्तान तक, इजराइल से लेकर और मुल्कों में ऐसे लोग सामने आए हैं, वो चुनाव जीते हैं अपने अपने मुल्क में। ऐसे लोगों की पहचान, ऐसे लोगों की साख बड़ी है, एक्सेप्टेंस बड़ी है उनकी अपनी अपनी मुल्कों में, अपनी अपनी सोसाइटीज़ में। तो अगर ऐसे ही सांसद होंगे तो ऐसे ही सांसदों को तो बुलाया जाएगा, जो नेता चुनेगा उसी को तो बुलाया जाएगा कि आगे देख के आइए। और क्या राइट विंगर होना नुकसानदायक है? क्या राइट विंगर को अपनी बात कहने का अधिकार नहीं है? अगर लेफ्ट विंगर को अधिकार है, अगर मॉडरेट को अधिकार है, तो राइट विंगर की सोच रखने वाले क्या गुनहगार होते हैं? अगर वो राइट विंगर जिनको जनता चुनती है एमपी के तौर पर, एमएलए के तौर पर, क्या वो आ, क्या उनको क्या उनको जीने का हक नहीं बनता है? मेरा बहुत सीधा सा सवाल है कि वो भले ही राइट विंगर हो, वो भले ही इस्लाम के खिलाफ, इस्लामिक टेररिज्म के खिलाफ बोलते रहे हो, जो ये 24 लोग आए हैं इसमें लेफ्ट सोच के लोग भी हैं, इसमें मॉडरेट सोच के लोग भी हैं, लेकिन ये पेंट किया जा रहा है कि सिर्फ राइट विंगर्स को इसमें बुलाया गया है। इसमें कुछ लोग हैं, भले उनकी संख्या कम है, लेकिन उनकी संख्या उसी रेशो में है, उसी प्रपोर्शन में है जिस रेशो में आज की तारीख में दुनिया में लेफ्ट विचारधारा के लोग या मॉडरेट विचारधारा के लोग या उनकी ताकत कमज़ोर हुई है, उसी रेशो में इस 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 इस, इस पूरे इस ग्रुप का जो आप कह सकते हैं कि को, को डिवाइड किया जा सकता है। अब बात करता हूँ राजनीति की, भारत के अंदर हो रही राजनीति की। राहुल गांधी जो कह रहे हैं, असदुद्दीन ओवैसी जो कह रहे हैं कि हमको नहीं ले गए उनको ले गए, भारत ने अंतर्राष्ट्रीयकरण कर दिया। मैं ये कहना चाहता हूँ, एक गलती सरकार से हुई है और ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत सरकार को किसी भी विदेशी मेहमान को, किसी भी विदेशी सांसद को ले जाने के पहले हिंदुस्तान के लोगों से बात करनी चाहिए थी या हिंदुस्तान की एक डेलीगेशन को कश्मीर ले जाना चाहिए था। गुलाम नबी आज़ाद जैसे लोग या असदुद्दीन ओवैसी जैसे लोग जो एक ऑल पार्टी डेलीगेशन बनाते और उनको ले जाके कश्मीर के हालात के बारे में दिखा देते। ये भारत सरकार से चूक हुई, क्योंकि भारत सरकार जानती है कि ये लोग जो हैं, ये लौट के आने के बाद, ये लोग जब मैं कह रहा हूँ विपक्ष के नेता, ये लौट के आने के बाद क्या बयानबाजी करेंगे, उसका अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या असर पड़ेगा, ये सरकार कंटेम्पलेट कर पा रही थी कि ये राजनीति करेंगे, राजनीतिक बयानबाजी होगी और जिसको लेकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कश्मीर के मामले को समझा पाना, सुलझा पाना मुश्किल हो जाएगा। लेकिन एक चीज़ और भी है, राहुल गांधी या गुलाम नबी आज़ाद या और डेलीगेशन सीताराम येचुरी जब कश्मीर जाने की बात कर रहे थे तब कश्मीर में कर्फ्यू लगा हुआ था, वहाँ पे तमाम रिस्ट्रिक्शंस थे, वहाँ पे किसी भी विदेश, किसी भी बाहरी आदमी को जाने में दिक्कतें हो रही थी, एयरपोर्ट के बाहर नहीं निकल पा रहा था बगैर परमिशन के, बगैर पास के, बगैर कर्फ्यू पास के। लेकिन आज की तारीख में कश्मीर में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। कश्मीर के अंदर कॉलेजेस खुल गए हैं, स्कूल्स के एग्ज़ाम शुरू हो गए हैं। कश्मीर के अंदर आप मानेंगे नहीं, कल साठ हज़ार से ज़्यादा बच्चों ने अपना दसवीं और बारहवीं के एग्ज़ाम दिए हैं बोर्ड के। तो ये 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 प्रोसेस शुरू हो गया है, स्कूल शुरू हो गए हैं।
आज जब कर्फ्यू नहीं है, आज जब लैंडलाइन शुरू हो गई है, आज जब मोबाइल शुरू हो गया है, आप मानोगे नहीं, सिर्फ इंटरनेट और प्रीपेड फ़ोन जो है वही बंद है, बाकी वहाँ से बातचीत हो पा रही है। वहाँ बाज़ार खुल रहे हैं, वहाँ सुबह सात छः सात बजे से लेकर दस ग्यारह बजे तक बाज़ार खुलता है, फिर शाम को पाँच बजे से लेकर रात को सात आठ बजे तक बाज़ार खुलता है। ये चीज़ें दिखाती हैं कि वहाँ चीज़ें सामान्य नॉर्मल कंडीशंस की ओर आगे बढ़ रही हैं। इसको भी हमको समझने की ज़रूरत है। और इन सब के बीच में अगर हम ये भूल जाते हैं कि राहुल गांधी या असदुद्दीन ओवैसी या सीताराम येचुरी जो बातें कह रहे हैं कि हमको नहीं जाने दिया, तो आप सब्र करिए ना, आप अब इजाज़त मांगिए ना सरकार से कि अब हम जाना चाहते हैं, अब एक ऑल पार्टी डेलीगेशन लेके जाइए, और सरकार इजाज़त ना दे तो आप हंगामा करिए। तो आप ये साबित करने की कोशिश करिए कि सरकार जो है वो केवल पेड टूरिज्म कराना चाहती है, जो कि विदेशियों को ले जाकर अपने नंबर बनाना चाहती है, पर अब आप परमिशन नहीं मांग रहे हैं। विपक्ष के नेता भी तो राजनीति कर रहे हैं। अगर भारतीय जनता पार्टी पर राजनीति करने का आरोप है 370 के जरिए, तो विपक्ष के लोग भी तो राजनीति कर रहे हैं। हम अपनी संसद की तौहीन कर रहे हैं। हमारी संसद ने लोकसभा राज्यसभा दोनों में, राज्यसभा में बीजेपी और एनडीए के पास बहुमत नहीं है, उसके बावजूद भी दो तिहाई से ज़्यादा वोटों से धारा 370 को खत्म करने वाला संविधान संशोधन पास किया है। कांग्रेस के लोगों ने गायब रहकर संसद से या आ, सरकार की मदद की है। बीएसपी ने सरकार के लिए वोट किया, आम आदमी पार्टी ने सरकार के लिए वोट किया, ये बीजेपी के लोग नहीं है, लेकिन इस मुद्दे पर बीजेपी के साथ खड़े थे। तो जो काम संसद ने पास कर दिया 370 को खत्म करने वाला, उसको अगर सरकार लागू कर रही है तो क्या गलत कर रही है? अगर वहां पर हालात सामान्य हो रहे हैं तो किस बात किस किस चीज़ को आपत्ति है, किस व्यक्ति को आपत्ति है? गुलाम नबी आज़ाद अब क्यों नहीं जाते हैं? यूसुफ तारिगामी को लेकर सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया, सीताराम येचुरी गए, मिलकर आए, उसके बाद तारिगामी साहब दिल्ली आ चुके हैं, दिल्ली आए, दिल्ली से गए, प्रेस कॉन्फ्रेंस की दिल्ली में आके उन्होंने। सबके बीच में हमको ये नहीं भूलना चाहिए कि अगर विपक्ष के लोग वहां जाते तो लौट के आकर वो ऐसी कुछ राजनीतिक बयानबाजी कर सकते थे जिससे कश्मीर के लोगों को उकसाने वाले बयान होते, जो कश्मीर के लोगों को भड़का सकते थे। शायद इसलिए सरकार ने इजाज़त नहीं दी होगी, शायद इसलिए विपक्ष ने वहाँ अब दोबारा जब जब कर्फ्यू खुल गया तो जाने की कोशिश नहीं की कि उसका तो एजेंडा फेल हो जाएगा, वो चला ही जाएगा। इसमें ये बात भी समझने की है कि ये जो 24 यूरोपियन यूनियन के नेताओं के बारे में कहा जा रहा है कि इनको क्यों जाने दिया, दरअसल जनाब ये इनको चुनाव नहीं लड़ना है भारत में, ना कश्मीर में लड़ना है। ये जो ओपिनियन बना के आएंगे ये free free and fair opinion बना के आएंगे और ये अपनी बात कहेंगे आके। और अगर मान लीजिए इन पर कोई भारत सरकार की तरफ से इनका ब्रेन वॉश किया गया या इनको समझाया सिखाया गया, उसके बाद ये बयान देंगे, अरे भाई ये सांसद लोग हैं, ये किसी की बातों में थोड़ी आएंगे, ये किसी कोई इनको इनको ब्रेन वॉश थोड़ी कर सकता है।
ये समझदार लोग हैं, अपने अपने मुल्कों के चुने हुए प्रतिनिधि हैं, ये अपनी थूथू थोड़ी कराएंगे आने वाले वक्त में भारत के चक्कर में आकर, भारत सरकार के सो कॉल्ड सम्मोहन में आकर, ऐसा नहीं होने वाला है। तो क्योंकि ये 24 के 24 नेता कश्मीर जाकर वहाँ पर ऐसी बयानबाजी नहीं करेंगे जिससे राजनीतिक तौर पर माहौल ख़राब हो, लोगों को, लोग कश्मीरी लोग भड़कें, इसीलिए भारत सरकार ने इनको पहले भेजा। ये लौट कर आ जाएंगे तो हो सकता है आने वाले वक्त में अगर विपक्ष के लोग चाहते हैं, सरकार के पास इस मांग को रखते हैं कि हमको भी जाना है, तो शायद सरकार अब इजाज़त दे दे, क्योंकि अब तो करीब 100 दिन होने आ गए हैं, परिस्थितियां सामान्य हो रही हैं, स्कूल कॉलेज खुल रहे हैं, बाज़ार खुल रहे हैं, कर्फ्यू हट गया है, ये सब सिचुएशन श्रीनगर की बात मैं कर रहा हूँ। तो ऐसे में ऐसे में विपक्ष के लोग आके बयानबाजी करते, चीज़ों को भड़का सकते थे। european union के लोगों को कोई राजनीति नहीं करनी है भारत में, तो जाहिर तौर पर वो सामान्य रहकर बात करते। इन परिस्थितियों में हमको ये समझने की ज़रूरत है आज की तारीख में कि जो कुछ जो कुछ कश्मीर में चल रहा है उसमें हर व्यक्ति को कंट्रीब्यूट करना है, मदद करनी है, ताकि परिस्थितियां सामान्य हो और आम कश्मीरी अच्छे से रह सके। और अगर आम कश्मीरी को लगता है कि 370 को हटाकर उसके साथ ज़्यादती की गई है, तो आप राजनीतिक आंदोलन चलाकर सरकार पर दबाव दोबारा बना सकते हैं कि 370 जैसी कोई हमको विशेष सुविधा चाहिए, आप करिएगा ना। लेकिन गोलीबारी करना, गरीब मजदूरों को मार देना, प्रेशर में काम चीज़ें क्रिएट करना, ये तो कहीं से इंसाफ नहीं कहा जा सकता ना। अभी तो हटे 100 दिन भी नहीं हुए, 100 दिन होने में भी कुछ दिन बाकी है। तो मुझे ऐसा लगता है हमको ये मानना चाहिए इस पूरे घटनाक्रम में एक गलती तो सरकार की ये हुई कि वो विपक्ष को भरोसे में नहीं ले पाई, और दूसरी गलती सरकार की ये हुई जो मुझे लगता है कि एक एक एनजीओ के जरिए, कोई मादी शर्मा नाम की महिला है जो एक एनजीओ W E S T T West चलाती हैं, जिन्होंने इस पूरी ट्रिप को ऑर्गेनाइज किया और वही इन सांसदों को लेकर आई हैं, वही इन सांसदों को पीएम से पहले मिलवाती हैं, फिर उसके बाद वो कश्मीर लेकर गई। उनका एनजीओ जो है वेस्ट जो है, मुझे ऐसा लगता है कि सरकार को ये एक्सरसाइज बजाय किसी एनजीओ के करने के विदेश मंत्रालय के थ्रू करनी चाहिए थी। प्राइवेट विजिट ही होती, विदेश मंत्रालय इसमें इन्वॉल्व होता और ये होता कि विदेश मंत्रालय के कहने पर ये लोग प्राइवेट विजिट पर श्रीनगर गए तो शायद सरकार के लिए ज़्यादा सेफ होता। मादी शर्मा नाम की एक जो इंटरनेशनल बिजनेस ब्रोकर जिनका प्रोफाइल कहता है ट्विटर पे, अगर वो ब्रोकर हैं, अगर वो ब्रोकर का मैं हिंदी करूँ तो दलाल इस तरह के वो काम करती है, उनकी संस्था करती है, तो ये ठीक इंप्रेशन नहीं देता है। लगता है कि सब कुछ मैनेज किया गया है, ख़रीदा गया है। तो यहाँ पर ज़रूर चूक हुई है कि इस मादी शर्मा या मादी शर्मा के एनजीओ के ज़रिए जो सारा ऑपरेशन किया गया इनको ले जाने का, सरकार की सहमति से किया गया। ऐसा नहीं है कि सरकार की सहमति ना होगी, सरकार को सब पता होगा मादी शर्मा की, क्योंकि कश्मीर जाना आसान बात नहीं है। तो इसकी बजाय अगर विदेश मंत्रालय इन्वॉल्व होता तो मुझे लगता है कि शायद ज़्यादा जेन्युइन इस ट्रिप पर आ, आ, दुनिया के और मुल्क भी आ, इस इस ट्रिप के बारे में सवाल नहीं खड़े करते। आ, हमारे तो सांसद करते ही करते, लेकिन विदेश के लोग नहीं करते, और इससे ज़्यादा से इस चीज़ को मिल सकता था। लेकिन ओवरऑल अगर आप ओवरऑल देखें, EU की इस विजिट से क्या पाया, क्या खोया। तो मुझे लगता है कि हमने सौ में से पिचहत्तर से अस्सी नंबर पान, पाने में पाए हैं और बीस से पच्चीस नंबर खो दिए हैं इस चीज़ को लेकर कि हम इसको टैकल ठीक से नहीं कर पाए, हमारी सरकार ठीक से टैकल नहीं कर पाई। तो इस परिस्थिति में आज की तारीख में पाकिस्तान के प्रोपेगेंडा को, दुष्प्रचार को ख़त्म करने के लिए ये काम बहुत ज़रूरी था और ये होना ही चाहिए था। बहुत बहुत धन्यवाद।
ये है ABP News आपको रखे आगे।